Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं aaj ki energy आपकी और आपके पार्टनर की किस तरह की रहने वाली है। आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, आप दोनों का थॉट प्रोसेस एक दूसरे को लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। Let's see. सो मैं रैंडमली इस डेक को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ। सबसे पहले हम जानेंगे आपके पार्टनर की एनर्जी। आज आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप को लेकर उनका थॉट प्रोसेस किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर सेवन ऑफ वॉइसेस का कार्ड है। The next card is two of emotions का कार्ड है यहाँ पर। The next card is page of inspiration का कार्ड है। The next card is temperance का कार्ड है। The next card is ace of materials का कार्ड है। देखिए, आपके पार्टनर जो हैं वो प्यार तो आपसे बहुत ज़्यादा करते हैं और आज भी वो इसी बारे में सोचने वाले हैं कि आप दोनों के बीच में जो प्यार है वो बेशुमार है। आप भी अपने पार्टनर से बहुत प्यार करते हैं, आपके पार्टनर भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन आज वो उस मोमेंट के बारे में सोचेंगे जिस मोमेंट पर आपके पार्टनर ने आपका ट्रस्ट तोड़ा है। वो चीज़ उन्हें अंदर से आज झकझोर कर रख देगी। ठीक है, आपके पार्टनर आज ओवर एनालिसिस की एनर्जीज में मुझे जाते हुए नजर आ रहे हैं। वो इस बारे में सोचेंगे कि अगर उनके साथ कोई पर्सन ऐसा करता तो क्या आपके पार्टनर उस पर्सन को माफ़ कर पाते, क्या आपके पार्टनर उस पर्सन के हालातों को समझ पाते? आपके पार्टनर को अपनी तरफ से वो जो जवाब है वो नकारात्मक मिलेगा। इस वजह से आज आपके पार्टनर ये सोचेंगे कि उन्हें आपकी लाइफ के अंदर दोबारा एंटर नहीं करना चाहिए। अगर वो आपकी लाइफ में एंटर करेंगे तो उन्हें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा आपके ट्रस्ट को जीतने का, और जिस इंसान ने एक बार ट्रस्ट तोड़ा हो वो इंसान दोबारा से कभी भी उस ट्रस्ट को बना नहीं पाता है। आपके पार्टनर को आज ये भी महसूस होने वाला है कि उन्हें अपनी डायरेक्शन आपसे चेंज कर लेनी चाहिए। ठीक है, आपके पार्टनर आज रिलेशनशिप के ऊपर उतना ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। उनके ये जो नेगेटिव थॉट्स आएंगे उसके बाद वो अपने आप को संभालने की कोशिश करेंगे और अपनी डायरेक्शन मुझे चेंज करते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर आज अपने करियर के ऊपर फोकस करेंगे। वो ये सोचेंगे कि अपने करियर में पहले उन्हें स्टेबल हो जाना चाहिए, उसके बाद उन्हें इस रिलेशनशिप के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि अगर वो इतनी अनस्टेबल एनर्जीज के अंदर रहेंगे तो लाइफ के अंदर किसी भी स्फीयर में वो स्टेबिलिटी उन्हें कभी हासिल हो ही नहीं सकती है। ठीक है, तो आपके पार्टनर इस तरह से आज मुझे सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। एनर्जीज कुछ खास अच्छी तो नहीं है, आपके पार्टनर खुद ही स्टक एनर्जीज की ओर बढ़ रहे हैं। आपके पार्टनर बैलेंस की एनर्जीज में आ जाए, इसके लिए आप कमेंट सेक्शन के अंदर 222 हार्ट टाइप कीजिएगा, आपके पार्टनर को आपके स्विच वर्ड से मदद मिलेगी। ठीक है, सो I hope आपके पार्टनर की एनर्जीज आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम देखते हैं आपकी एनर्जीज आज किस तरह की रहने वाली हैं। आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप को लेकर आपका थॉट प्रोसेस किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर नाइट ऑफ मटेरियल्स का कार्ड है, यहाँ पर नाइट ऑफ इमोशंस का कार्ड है। The next card is ten of materials का कार्ड है। The next card over here is three of emotions का कार्ड है। The next card over here is ace of emotions का कार्ड है। आज आप अपने पार्टनर से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आज आपको उम्मीद होगी कि आपके पार्टनर शायद अपनी लाइफ में आपकी तरफ को बढ़ रहे हैं। ठीक है, आपके पार्टनर आज के टाइम पर कुछ स्टेबल हो गए हैं, ऐसा आपको इंट्यूटिवली फील होगा। आपके पार्टनर आपके लिए कंफर्ट लेकर आएंगे, आपके पार्टनर आपको वो सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे, वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, वो ट्रस्ट आपका जीतेंगे। जो ट्रस्ट उन्होंने तोड़ा, जो सेफ्टी उनके साथ आप महसूस किया करते थे वो ख़त्म हो गई है, अब उस चीज़ को रीबिल्ड आपके पार्टनर कर रहे हैं। ऐसा थॉट प्रोसेस आपका रहने वाला है। ठीक है, आज ये सब कुछ जब नहीं घटित होगा तो आप एक चीज़ में बिल्कुल श्योर हो जाएंगे कि आपके पार्टनर की वाइब्स भी आप तक नहीं पहुंच पा रही हैं, क्योंकि इस THIRD PARTY का होल्ड आपके इस रिलेशनशिप पर बहुत ज़्यादा है। आप इस चीज़ को लेकर बहुत ही ज़्यादा पेन महसूस करेंगे, आप इमोशनली ड्रेन मुझे शाम तक होते हुए नज़र आ रहे हैं। ठीक है, आपको जहाँ पर अपने पार्टनर से ये उम्मीद होगी कि आज कभी भी आपके पार्टनर का आपको कॉल आ सकता है या मैसेज आ सकता है, या आपको आपके पार्टनर के बारे में किसी से कोई चीज़ पता लगेगी कि आपके पार्टनर आपके बारे में बात कर रहे थे, वो चीज़ आपके अंदर पैशन पैदा करेगी, इस रिलेशनशिप को लेकर एक नई होप देगी आपको। लेकिन शाम तक जब सिचुएशन फिर वैसे की वैसे ही होगी, आप थोड़ा सा मुझे शैटर्ड एनर्जीज में नज़र आ रहे हैं। ये बिखराव जो है ना आपके अंदर, ये आपको तोड़ने वाला है। प्लीज़ इस एनर्जी को अपनाने की कोशिश मत कीजिएगा। आप जो कुछ अपने पार्टनर के बारे में पॉजिटिव सोच रहे हैं उसी पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है, अपने आप को डिसहार्टन करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप बहुत ज़्यादा समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज़ को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.